Subscribe कीजिए Technical Guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, आप में से बहुत बार अलग-अलग users ने मुझसे पूछा है कि आखिर ये Arduino बोर्ड होता क्या है और हम इससे क्या-क्या काम कर सकते हैं। तो आज आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए, मैं आपसे बात करने वाला हूं Arduino के बारे में। Namaskaar Dosto, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये एक बहुत ही अच्छा सीजन है इस चीज़ के बारे में बात करने का, क्योंकि यहाँ पे आपके लिए आ रही हैं आगे समर वेकेशंस, और अगर आप चाहें तो Arduino की मदद से बहुत सारे कमाल के कूल प्रोजेक्ट्स को तैयार कर सकते हैं। देखिए, आप जब भी यूज़ करते हैं किसी मोबाइल फ़ोन को, कंप्यूटर को या फिर लैपटॉप को, आप वहाँ पे तरह-तरह के ऐप्स को यूज़ करते हैं, तरह-तरह के सॉफ्टवेयर को काम में लेते हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि काश मैं खुद का अपना कोई सॉफ्टवेयर बना पाऊं, या फिर काश मैं एक मशीन को जैसा मैं चाहूं वैसा कंट्रोल करवा पाऊं। और हम सोचते तो हैं शायद, लेकिन कई बार हम कर नहीं पाते हैं। लेकिन यहाँ पर दोस्तों, ये जो Arduino आपको मिलता है माइक्रो कंट्रोलर, इसकी मदद से आप ऐसे ही बहुत सारे काम हज़ारों हज़ारों तरह तरह के कूल प्रोजेक्ट्स को डेवलप कर सकते हैं। देखिए, मैंने आपसे पहले एक वीडियो में बात की है Raspberry Pi के बारे में कि आखिर ये Raspberry Pi क्या है, जो आपको एक कंप्यूटर मिलता है, बहुत ही छोटा है, बहुत ही लो कॉस्ट है। लेकिन यहां पर दोस्तों देखिए, जो Arduino है वो कुछ कुछ हद तक मिलता है Raspberry Pi से, लेकिन ये एक और ज़्यादा सिंपलिस्टिक चीज़ है जिसको आप अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए, होता है एक माइक्रो कंट्रोलर, वहां पे आपको मिलती हैं कुछ इनपुट पिन्स और कुछ आउटपुट पिन्स। अब यहाँ पे आप अगर उसको कुछ स्पेसिफिक इनपुट दें, आपने वहां पे एक ऐसा कोड लिखा है, आपने एक ऐसा प्रोग्राम लिखा है जो लिखना बहुत ही आसान है, जो सॉफ्टवेयर है वो आप अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करने के बाद में अगर आप उस Arduino बोर्ड को कनेक्ट करते हैं यूएसबी केबल के जरिए या फिर सीरियल पोर्ट के जरिए, तो उसके बाद में आपने जो भी कोडिंग लिखी है कंप्यूटर में, आपको बहुत सारे तरह तरह के प्री रिटर्न कोड्स मिल जाते हैं, बहुत सारे modules मिल जाते हैं। तो एक बार आपने कोडिंग उसके अंदर राइट कर दी तो क्या होगा कि जो इनपुट्स आप दे रहे हैं उसके बेसिस पे आप जो चाहें वो आगे आउटपुट प्रोड्यूस करवा सकते हैं। एक बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल है कि जब मैं टीवी ऑन करूं तो रूम की जो लाइट्स हैं वो ब्लू कलर की हो जाएं। अब इसके लिए आपको क्या चाहिए, ये आप काम कर सकते हैं, और इसके लिए आपको सिर्फ एक छोटा सा Arduino दोस्तों कंप्लीट सिस्टम चाहिए। आप यहाँ पे क्या करेंगे कि जो इनपुट है वहां पे लगाएंगे एक छोटा सा आईआर सेंसर, जो कि ये सेंस करेगा कि आपने टीवी को ऑन किया है, और उसके बाद उसका जो आउटपुट होगा वहां पे एक ऐसा ड्राइवर होगा जो आपकी रूम्स की जो लाइट्स लगी हैं, अगर वहां पे आपने लगाए हैं मल्टी कलर्ड बल्ब्स, तो उनको वो कन्वर्ट कर देगा नॉर्मल लाइट से ब्लू लाइट के अंदर। तो यहाँ पे तरह तरह के सेंसर्स हैं। मान लीजिए कि अगर बाहर बारिश हो रही है तो आपकी जो खिड़कियां हैं वो बंद हो जाएं, तो अगर आपने यहाँ पे मोटराइज्ड विंडोज लगाई हैं तो यहाँ पे आप इनपुट में लगा सकते हैं एक ऐसा सेंसर जो कि बारिश को सेंस कर रहा है, और आप आउटपुट में वो मोटर को कंट्रोल कर सकते हैं उस Arduino बोर्ड के जरिए। तो आपको यहाँ पे दोस्तों तरह तरह के ऑप्शंस मिलते हैं। जो बोर्ड्स हैं वो भी बहुत सारे तरह तरह की वैरायटी के हैं। Arduino uno है, उसके बाद आपको मिलता है लियोनार्डो वगैरह है, माइक्रो है, नैनो है, मेगा है। मतलब आप थ्री प्रिंटिंग से लेके एक बेसिक स्विच को ऑन ऑफ करने का टास्क हो, आपको किसी एलईडी बोर्ड के ऊपर एलईडी का कोई पैटर्न चलवाना हो, मतलब इतने सारे कूल प्रोजेक्ट्स अवेलेबल हैं। आप अगर एक Arduino Kit लेते हैं तो उसके बाद में जो चाहे वो कोडिंग कर करके जैसा आप चाहे वैसा एक सिस्टम को डेवलप कर सकते हैं। फिर चाहे आपको रिमोट कंट्रोल कार बनानी हो, चाहे कोई वॉइस एक्टिवेटेड कार बनानी हो, मतलब आप सोच के देखो कि आप इनपुट में क्या क्या चीजें ले पाओगे। अगर आपके पास में किसी एक चीज को सेंस करने के लिए सेंसर है, आप उसको लगाइए इनपुट में, फिर चाहे वो मोशन डिटेक्शन के लिए अलार्म बनाना हो, चाहे आपने आउटपुट में कोई स्पीकर कनेक्ट करना हो, Arduino की मदद से आप ये बहुत सारे काम कर पाएंगे। ये बहुत ही चीप है दोस्तों, और यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर है इसको यूज करने के लिए वो कोडिंग लगती है वहां पे स्किल्स, लेकिन इतने कुछ मुश्किल नहीं है। आपको बहुत सारे प्रोग्राम्स मिलते हैं और जब आप खुद से उनको असेंबल करके काम करेंगे तो मजा ही आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये जो माइक्रो कंट्रोलर है जो मैं आपको बता रहा था, जो Arduino में लगा होता है, वो बेसिकली क्या है कि आप ये मानिए कि कंप्लीट कंप्यूटर है। वहां पे इनपुट आउटपुट भी है, वहां पे मेमोरी भी है, वहां पे प्रोसेसिंग पावर भी है, और ये सभी आपको मिलता है एक सिंगल आईसी के रूप में। तो ऐसे में अगर आपने एक बार कोई प्रोग्राम लिख दिया तो वो उसको रिपीट करने में काफी एफिशिएंटली काम करता है। तो वो चीज जितनी बार होगी वो उतनी बार उसको वन बाय वन, एक के बाद एक के बाद एक जो है वो रिपीट करता रहेगा और जो आपका काम है वो कंप्लीट होता रहेगा। मुझे उम्मीद है कि आप जान गए होंगे एटलीस्ट Arduino के बारे में कि ये चीज क्या है। बेसिक माइक्रो कंट्रोलर, कुछ इनपुट पोर्ट्स, कुछ आउटपुट पोर्ट्स, अंदर का सारा दिमाग आपका, जो चाहे आप उससे काम करवा लें। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको कोई सवाल सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए, और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी ही टेक वीडियोज लेके आता रहता हूं। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।